है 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 गाइज वेल्कम बेक टू मैं चैनल तो आज हम बनाएंगे रेड बल्वेट पेश्टी राउंड में तो उसके लिए सबसे हम पहले स्पॉंज काटेंगे रेड बल्वेट इसके बाद तीन लियर करेंगे इसका जैसे कि अब देख सकते हो मैं सबसे पहले उपर कहीं साट आ दिया फिर नीचे कहीं साट आ दिया ताकि वो खाने में कड़वा को ना आए और सबसे पहले हमने तीन लियर काट लिया है अब हम राउंड कटर से स्पॉंज को काटेंगे जैसे कि अब देख सकते हो मैंने काट लिया है उसके बाद हम पानी मा रहेंगे सुगर सिरफ जिसे कहते हैं सुगर सिरफ फिर हमने लिया एक क्रीम चीज अब कोई सबी कंपनी का अच्छा क्रीम चीज ले सकते हो फिर हम इसमें एड करेंगे आइसिंग सुगर जिसे मैंने आइसिंग सुगर एड कर दिया है अब इसको अच्छे से मिक्स करना है आइसिंग सुगर का दाना जब तक मेल्ड ना हो जाए अच्छे से हमने नाइप से मिक्स करना है अब हम उसमें एड करेंगे वीप क्रीम अब हमने वीप क्रीम एड कर लिया है वह भी हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है उसके बद हम पाइपिंग में बरेंगे इस तरह के से उसके बाद हम लियरिंग करेंगे रेड बिल्बेट पेश्टी की जैसे अब देख सेकते हो मैं किस तरी किसे लियरिंग कर रहा हूं इस तरी किसे लियरिंग करना है यह हमारा हो गया रेड बिल्बेट पेश्टी लियरिंग का हो गया कि उसके बाद हम करेंगे आइसिंग फिर हमने उपर से वी सुखर सिरफ मार दिया है कि अब यह पाइपिंग से इस तरीके से आइसिंग करना है इस तरीके से आइजी रहेगा आइसिंग करने में कि अब यह पिर हमने कंगी मार दिया है और ताकि डिजाइन थोड़ा अच्छा आजाए आप कोई सभी कंगी मार सकते हो हमारे पास यह बड़ी वाली कंगी है तो हमने बड़ी वाली कंगी मारा है यह पिर हमने यह पेस्टी बेस में लेडिया है यह हमारा हो गया है रेलबलट पेस्टी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अब हमारा पेश्टी हो गया है तियार अब हम इस पे रेडवल बेड़ का चूरा चनी से उपर की तरफ चान देंगे इस तरीके से हमने अब इसमें चूरा चान दिया है अब हम इसको जो बेस पे एक्स्ट्रा चूरा है वो बॉर्डर कर देंगे स्केल से इस तरीके से वो बॉर्डर लुक में अच्छा आएगा अब हम उसके ऊपर पेस्टी का जो बेस है उसी से थोड़ा सा दबा देंगे ताकि जो चूरा है वो प्लेन हो जाएगा तो दिखने में अच्छा लगेगा और साइड में भी इतनी गिरेगा अब हम पाइपिंग वारेंगे एक ड्रॉप अब इसके ओपर लगाएंगे हम गार्निश मश्रूम वाली यह बन गया हमारा रेड बेल बेट पेस्टी तेयार अब देख सकते कितना सिंपल और ऑट